स्वागत है आपका हमारे चैनल KHANDWAL CLASSES में। तो बच्चों आज हम living science class 6 का chapter number 2 components of food, इसके सभी क्वेश्चन आंसर हम कंप्लीट करेंगे। और अगर आपको इस बुक के बाकी के चैप्टर्स के वीडियो देखने हैं जिनमें क्वेश्चन आंसर वाले वीडियो भी हैं और एक्सप्लेनेशंस वीडियो भी हैं, तो मैंने आपके इस बुक के सभी चैप्टर्स के वीडियो ऑलरेडी बना रखे हैं, तो आप चाहो तो उन्हें देख सकते हो। तो उनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट या का लिंक दिया हुआ है, तो उस प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, तो आप वहां से जाके वॉच कर सकते हो। एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके इस बुक के सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर्स आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। और प्लीज़ अपने क्लासमेट्स को भी शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें। चलिए इसके क्वेश्चन आंसर्स को हम देखते हैं आज। पहले क्वेश्चन आपका choose the most appropriate answers, मतलब चूज द आंसर्स आपका क्वेश्चन है, जिनमें पहला क्वेश्चन है which of the which of these provide energy, इनमें से कौन सा एनर्जी प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट जो कि एनर्जी गिविंग फूड है, इसका आंसर राइट। नेक्स्ट है which of which of these is quickest source of energy. ठीक है, तो मैंने आपको जो चैप्टर स्टडी करवाया था तो बताया था कि अगर हमें इंस्टेंट एनर्जी चाहिए, क्विकेस्ट एनर्जी चाहिए, तो हमें एक तरह से शुगर इसका आंसर है। ठीक है, स्टार्च जो होता है वो एक तरह से स्लोली स्लोली एनर्जी प्रोवाइड करता है। ठीक है, but sugar is quickest. Next question C है, क्वेश्चन नंबर 3 है, in which vitamin would you would your body be most deficient if you did not eat fresh fruit और ग्रीन वेजिटेबल्स। ठीक है, अगर हम फ्रेश फ्रूट और ग्रीन वेजिटेबल्स अगर ईट नहीं करते हैं तो हमारी बॉडी में विटामिन सी की एक तरह से डिफिशियंट हो जाएगा, मतलब कमी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ है, which of the minerals is necessary for the formation of strong bones and muscles. ठीक है, स्ट्रॉन्ग बोन्स के लिए आपका फास्फोरस है राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these most of our body weight, which of these forms, अच्छा हमारी बॉडी का जो वेट है वो इनमें से ज़्यादा किसका होता है, तो वाटर। ठीक है, हमारी बॉडी में 70% जो वेट होता है वो वाटर का होता है, बाकी 30% जो वेट होता है वो आपके बोन्स मसल्स का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 6, आयरन इज ए। ठीक है, आयरन एक मिनरल है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 7 है, ओबेसिटी ऑकर्स ड्यू टू। ठीक है, ओबेसिटी जो होती है वो आपके ओवर ईटिंग होती है, मतलब अगर आप कार्बोहाइड्रेट एंड फैट्स को ओवर ईट करोगे तो आपका ओबेसिटी यानी कि मोटापा हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है, in which of the following disease you will, uh, you advise to be intake the iodise salt. मतलब आयोडाइज सॉल्ट किस डिजीज में हमें एक तरह से एडवाइज किया जाता है, तो वो है आपका राइट आंसर गोइटर, ठीक है, गोइटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका for developing strong bones and teeth which two minerals will you take more in your diet. अगर हमें टीथ और बोन्स को स्ट्रॉन्ग करना है तो हमें कैल्शियम और फास्फोरस यानी कि ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ये जो मिनरल्स हैं हमारे डाइट में जो है ज़्यादा शामिल करने होंगे, ठीक है। बच्चे जब, हाँ, बच्चों को कैल्शियम और फास्फोरस की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए जो, आ, इन्फेंट चिल्ड्रंस होते हैं उनको एक तरह से, आ, मिल्क प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि मिल्क में कैल्शियम और फास्फोरस ज़्यादा होता है। क्वेश्चन नंबर, अ, टेन है, marasmus is caused due to the diet insufficient, ठीक है, ऑल ऑफ दीज। इसका आंसर है फैट भी, कार्बोहाइड्रेट भी और प्रोटीन भी, तीनों की ही कमी होती है तो फिर ये डिजीज हो जाती है। नेक्स्ट है, बच्चों में होती है ये, फिल इन द ब्लैंक्स, तो lack of, uh, nutrients lead to deficiency आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है sugar provide energy faster than starch, ठीक है, ट्रू फॉल्स, तो ये बिल्कुल ट्रू है, मैंने अभी ऊपर भी बताया था आपको। The place where fats are mainly stored in the body, in body, ठीक है, तो वो स्किन है। नेक्स्ट है deficiency of which vitamin is likely to be cause rickets, तो विटामिन डी की कमी से आपको रिकेट्स डिजीज होती है। नेक्स्ट है which minerals is vital for the bones and teeth, ठीक है, तो कैल्शियम और फास्फोरस बोन्स और टीथ के लिए इम्पोर्टेंट है। Which substance play an important role of solvent of material, ठीक है, तो वाटर, यानी कि water is a good solvent. Next है question number seven, a diet that contain proper amount of each nutrients, तो उसे हम बोलते हैं balance diet. Next question eight है, meat does not contains roughage, तो ये बिल्कुल ट्रू है, मीट में कोई रफेज नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है nine, fibre can not be digested by the body, तो बिल्कुल ये ट्रू होगा I think. Fibre can not be digested by body, so it is better to eliminate it from food, better to eliminate it from food, true false, ठीक है, इसमें वैसे फॉल्स कर रखा है बट इसका आंसर ट्रू होगा, फाइबर को हम डाइजेस्ट नहीं कर सकते। नेक्स्ट है which vitamin is easily destroyed during cooking, तो विटामिन सी राइट है, ठीक है, विटामिन सी जो कि, आ, सिट्रस फ्रू-, आ, सिट्रस जो फ्रूट्स होते हैं उनमें विटामिन सी होती है और हम इसको, ठीक है, कुक नहीं कर सकते क्योंकि कुकिंग के टाइम ये डिस्ट्रॉयड हो जाती है।
नेक्स्ट हम आगे देख रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस, जिनमें हमें आंसर देना है वन और टू सेंटेंस में। तो पहला क्वेश्चन है into which classes the nutrient divided, मतलब न्यूट्रिएंट्स को कितने क्लासेज में डिवाइड किया गया है, और which of these provide energy to body, और इनमें से कौन हमें हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो न्यूट्रिएंट्स को हमने सेवन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन्स, ठीक है, और रफेज, वाटर, ठीक है। इनमें से जो एनर्जी है वो सिर्फ हमें कार्बोहाइड्रेट और फैट ही देता है। तो इसका आंसर भी देख लेते हैं हम। देखो न्यूट्रिएंट्स को हमने डिवाइड किया है, वैसे तो मैंने तीन ग्रुप में डिवाइड किया है, एक एनर्जी गिविंग, सेकंड है बॉडी बिल्डिंग और प्रोटेक्टिव थर्ड है, ठीक है। तो एनर्जी गिविंग जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उन्हें हम कार्बोहाइड्रेट और फैट कहते हैं, मतलब कार्बोहाइड्रेट और fats are energy giving food, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है what are the protective foods, protective foods क्या है, ठीक है। तो जो हमारे बॉडी को डिजीज़ से प्रोटेक्ट करते हैं वो प्रोटेक्टिव फूड्स होते हैं। इनमें मिनरल्स और विटामिन्स ये दोनों आते हैं, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी डिजीज़ के अगेंस्ट क्या करते हैं, हमें प्रोटेक्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है how are the proteins important for our body, ठीक है। So proteins is a body building are nutrients, ठीक है। So protein are important to to generate new cells, मतलब नई सेल्स जो बनती है वो प्रोटीन से ही बनती है, ठीक है। और जो ओल्ड सेल होती है या फिर जो डेड सेल्स होती है, ठीक है, उनका रिप्लेसमेंट भी ही न्यू सेल से होता है। सो मतलब ग्रोथ के लिए प्रोटीन एक तरह से रिक्वायरमेंट होती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा फोर है, mention two cooking method that destroyed nutrients in food, ठीक है। मतलब दो हमें कुकिंग मेथड्स को एक तरह से यहाँ पर बताना है जिनसे कि फूड के न्यूट्रिएंट्स एक तरह से डिस्टॉर्ट हो जाते हैं। तो पहला है देखो cooking food in excessive water, मतलब ज़्यादा पानी में जो फूड है उसको कुक नहीं करना चाहिए, बॉईल नहीं करना चाहिए, ठीक है। मैनी न्यूट्रिएंट्स जैसे particularly water soluble vitamin in the water when the extra water is thrown away, मतलब अगर हम ज़्यादा पानी में उसको एक तरह से कुकिंग करते हैं तो हम एक्स्ट्रा वाटर को फेंक देते हैं और जो एक्स्ट्रा वाटर होता है उसमें ही जो वो न्यूट्रिएंट्स है एक तरह से चले जाते हैं, मतलब लॉस्ट हो जाते हैं। सेकंड है cooking food at high heat, मतलब कभी भी <clears throat> विटामिन सी वाले जो प्रोडक्ट हैं उनको हाई हीट में कभी भी पकाना नहीं चाहिए, बिकॉज ऑफ विटामिन सी जो होता है कुकिंग के टाइम डिस्टॉर्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है name the two kinds of carbohydrates which of these provide us quick energy, ठीक है। तो क्विक एनर्जी के लिए हमें चाहिए शुगर्स, ठीक है। इसका आंसर होगा शुगर्स एंड स्टार्च।
नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स है, which nutrient are needed by our body in the small quantity. ठीक है, तो एक तो विटा, इसका आंसर है मिनरल्स और एक है विटामिन्स। ठीक है, और एक आयरन भी है वैसे तो। नेक्स्ट है what are the symptoms of marasmus. ठीक है, एक क्वेश्चन नंबर एट है, लेकिन अभी क्वेश्चन नंबर सेवन और देखना है हमें। क्वेश्चन नंबर जो सेवन है वो है write the symptoms of rickets, मतलब रिकेट्स के सिस्टम सिम्टम्स हमें यहाँ पर राइट करने हैं। तो इसका आंसर है कि जो रिकेट्स होता है उसमें हमारी जो बोन्स होती है, ठीक है, वो सॉफ्ट बन सॉफ्ट हो जाती है और आउट ऑफ शेप, मतलब जो उनकी शेप है, ठीक है, वो भी एक तरह से अफेक्ट होती है। ठीक है, ये इसके सिम्टम्स है। नाउ क्वेश्चन नंबर एट है what are the symptoms of marasmus. ठीक है, इसके सिम्टम्स क्या हैं? तो पहली बात तो कि इस जो ये जो डिजीज़ होती है ये एक तरह से बच्चों में होती है और उनका जो वेट होता है वो सिक्सटी परसेंट एक तरह से लेस हो जाता है। ठीक है, the child suffer from muscles fit wastage, मतलब उनकी जो मसल्स है वो एक तरह से बहुत थिन हो जाती है एंड स्किन जो होती है उनकी फोल्ड हो जाती है, मतलब एक तरह से लटक जाती है उनकी स्किन, मतलब बच्चे बहुत कमज़ोर हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है the incidence of the goitre among the people living in the Himalaya region was quite high. मतलब जो है हिमालय रीजन में जो पीपल्स रहते हैं उनमें गोइटर जो डिजीज होना एक तरह से कॉमन है। ऐसा क्यों होता है? Because of the iodine content in the soil and water in the Himalaya region is very low. मतलब हिमालय रीजन के जो सॉइल है उसमें आयोडीन की क्वांटिटी कम होती है, सो इन्हें गोइटर डिजीज होने का जो चांस है वो ज़्यादा होता है। आगे देखते रहे हम शॉर्ट के बाद में लॉन्ग टाइप के question answer. Explain the importance of following. एक तो विटामिन ए, फिर सी, फिर डी और के। ठीक है, इनका इम्पोर्टेंस हमें वन बाय वन यहाँ पर बताना है। तो पहले देखते हैं विटामिन ए का। विटामिन ए जो होती है वो हमारी ग्रोथ और हमारी आइज के लिए नेसेसरी होती है। ठीक है, मतलब हमारी आइज को नेसेसरी और आइज और स्किन के लिए बहुत ज़्यादा नेसेसरी होती है। विटामिन सी जिसे हम it is vital for the normal growth, मतलब ये नॉर्मल ग्रोथ की के लिए बहुत नेसेसरी होती है एंड इससे जो है हमारी ब्लड वेसल्स भी एक तरह से स्ट्रॉन्ग बनती है। ठीक है, नेक्स्ट विटामिन डी है। विटामिन डी हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because विटामिन डी से हमारे जो बोन्स और टीथ हैं, ठीक है, वो स्ट्रॉन्ग बनते हैं। विटामिन के भी हमारी बॉडी के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। विटामिन के जो है ब्लड कोटिंग के लिए इम्पोर्टेंट है, मतलब ब्लड के लिए, ठीक है। ब्लड का जो कोटिंग होता है, मतलब ब्लड जो, ठीक है, एकदम क्लोट हो जाता है, तो उसके लिए विटामिन के इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर टू में हमें एक्सप्लेन करना है कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम और आयरन को, ठीक है। तो देखते हैं calcium. Calcium is essential for the growth, for the formation of healthy bones, मतलब कैल्शियम और फास्फोरस दोनों ही एक तरह से हेल्थी बोन्स और टीथ के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट है सोडियम। सोडियम जो होता है वो हमारे नर्वस सिस्टम के प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए ज़रूरी होता है, मतलब हमारा जो नर्वस सिस्टम है, हमारा जो ब्रेन वाला सिस्टम है, ये प्रॉपर तरह से फंक्शन करे। नेक्स्ट है पोटेशियम। पोटेशियम जो है हमारी ग्रोथ के लिए और हमारी सेल्स को अच्छी मतलब हेल्दी बनाए रखने के लिए ज़रूरी है। आयरन की बात करें तो आयरन जो है हमारे ब्लड का यानी कि हमारे हीमोग्लोबिन का इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है। सो आयरन की क्वांटिटी हमारी बॉडी में होनी ही चाहिए, बिकॉज हमारा जो ब्लड है वो उसी से बनता है और ब्लड जो कि ऑक्सीजन को कैरी करता है, ठीक है, और इससे हमारा रेस्पिरेशन कंप्लीट भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है, why should you drink six eight glasses of water every day, मतलब हमें इतना पानी रोज़ क्यों पीना चाहिए, ठीक है। When water does not provide, मतलब पानी जो है हमें कोई एनर्जी प्रोवाइड नहीं करता, फिर भी हमें पानी इतना पीना क्यों चाहिए? बिकॉज ऑफ वाटर जो होता है सर्व करता है following vital functions in our body, मतलब हमारी बॉडी में जितने भी इंपॉर्टेंट फंक्शंस है वो वाटर की ही हेल्प से एक तरह से परफॉर्म होते हैं। जैसे water helps helps in the, ठीक है, absorption of nutrients in our body, मतलब हमारी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करने के लिए वाटर हेल्प करता है। नेक्स्ट है are the nutrients obtained from food, मतलब फूड से जो न्यूट्रिएंट्स हमें मिलते हैं, ठीक है, उनको ट्रांसपोर्ट भी हमारी बॉडी में वाटर ही करता है। नेक्स्ट है वाटर जो होता है वेस्ट मटेरियल्स को या फिर वेस्ट सेल, वेस्ट जो सेल्स होती है, ठीक है, उनको वाटर ही एक तरह से कलेक्ट करता है और मतलब यूरिन के थ्रू आउट करता है। सो वाटर हमारे लिए एक तरह से इम्पोर्टेंट है एक्सक्रीशन सिस्टम के लिए, इसलिए हमें रोज़ सिक्स टू एट कम से कम मिनिमम जो है वाटर का यूज करना ही चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, what do you mean by the balance diet, it is the same for everybody. तो ये सभी के लिए सेम नहीं होता है, क्योंकि बैलेंस डाइट जो होता है वो डिपेंड होता है कि पर्सन चाइल्ड है या फिर एडल्ट है या फिर, ठीक है, वो पर्सन का वर्क क्या है, मतलब वो काम कैसा करता है, ठीक है, हार्ड वर्क करेगा तो ज़्यादा बैलेंस डाइट की ज़रूरत होती है। तो देखो balance diet is diet in which supply of all type of nutritions are ठीक है, हम बोल सकते हैं बैलेंस डाइट वह डाइट होती है जिसमें सारे न्यूट्री जो न्यूट्री न्यूट्रिशंस होते हैं, ठीक है, प्रॉपर अमाउंट में। A balance diet is individual specific, मतलब सबके लिए अलग अलग होती है बैलेंस डाइट, ठीक है। It can not be same for everybody and varies depending upon the age, मतलब एज के अकॉर्डिंग, जेंडर के अकॉर्डिंग और टाइप ऑफ वर्क के अकॉर्डिंग ये जो होती है वो एक तरह से डिपेंड होती है। जैसे एक बच्चे के लिए, ठीक है, बच्चा है, ठीक है, तो उसको प्रोटीन की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि प्रोटीन जो है वो एक तरह से सेल्स बनाता है और जो बच्चा होता है तो वो ग्रो करता है रैपिडली, या ठीक है, रैपिडली ग्रो करने का मतलब है कि उसकी सेल्स बनती है, तो इसलिए उसको प्रोटीन चाहिए और प्रोटीन वाले प्रोडक्ट उसको देने पड़ेंगे। नेक्स्ट है जैसे नर्सिंग मदर्स है, मतलब जो प्रेग्नेंट वोमेन्स है, ठीक है, need more proteins to feed a growing baby, मतलब बेबी को फीड करने के लिए उनको भी एक तरह से ज़्यादा प्रोटीन्स की नीड होती है। फिर बात कर लेते हैं लेबर की, ठीक है, जो लेबर रात दिन मजदूरी करते हैं या फिर काम करते हैं तो उनको एनर्जी की ज़्यादा ज़रूरत होती है। सो एनर्जी जो है वो कार्बोहाइड्रेट और फैट से मिलती है, तो ठीक है, कार्बोहाइड्रेट और फैट की क्वांटिटी उनके फूड में ज़्यादा होनी चाहिए। आगे देखते हैं हम question five, what are the deficiency disease and the name of the four deficiency disease associated nutritions. तो देखो डिफिशिएंसी डिजीज मीन्स होता है, देखो individual who are unable to consume balance diet, मतलब जो लोग बैलेंस डाइट को कंज्यूम नहीं करते हैं या फिर बैलेंस डाइट जिनको नहीं मिलता है प्रॉपर अमाउंट में, ठीक है, तो उन्हें डिफिशिएंसी डिजीज़ होता है। तो यहाँ पर कुछ फोर टाइप का डिफिशिएंसी डिजीज़ बताया गया है। पहला स्कर्वी, जो कि विटामिन सी की कमी से होता है, मतलब अगर किसी पर्सन को विटामिन सी के प्रोडक्ट्स उसकी बैलेंस डाइट में नहीं मिलते हैं तो। रिकेट्स है, भी विटामिन डी की कमी से होता है। एनीमिया आयरन की कमी से होता है, ठीक है, मतलब ब्लड की कमी हो जाती है एनीमिया जो डिजीज है इसमें, ठीक है, और ब्लड कैसे बनता है, आयरन से बनता है, तो इसलिए आयरन की क्वांटिटी भी उनकी फूड में होनी चाहिए। नेक्स्ट है गोइटर, ठीक है, गोइटर जो होता है वो आयोडीन की कमी से होता है, ठीक है, जिससे अभी हमने ऊपर भी क्वेश्चन पढ़ा था कि हिमालय रीजन के जो लोग हैं उनको गोइटर डिजीज़ होना कॉमन है। ऐसा क्यों है? क्योंकि हिमालय रीजन की जो सॉइल है उसमें आयोडीन की क्वांटिटी कम होती है, तो वहाँ के लोग इस बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स है, discuss the importance of roughage in our diet. Roughage का हमारे डाइट में क्या <clears throat> इम्पोर्टेंस है? देखो रफेज जो होता है वो हमें हमारे बॉडी को कोई भी न्यूट्रिटिव वैल्यू देता नहीं है वैसे तो, लेकिन रफेज का फिर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because of roughage consist undigestible carbohydrate, मतलब रफेज में अनडाइजेस्टेबल मतलब डाइजेस्ट न होने वाले कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, ठीक है, जैसे कि फ्रूट है, वेजिटेबल्स है, ठीक है, इनमें जो फाइबर होता है उसे ही रफेज कहते हैं, ठीक है। तो <clears throat> ये डाइजेस्टिव जो ट्रैक होता है, मतलब हमारे बॉडी में जो डाइजेस्टिव सिस्टम का जो ट्रैक होता है उसको माउथ से लेके एनस तक, ठीक है, मतलब कम्प्लीटली क्या करता है उसको क्लीन करने का, इसमें मतलब क्लीन करने का काम करता है, ठीक है। तो इसलिए इन फाइबर्स की इम्पोर्टेंस ज़्यादा होती है। It help to be muscles to digestive tract in formation of stool, मतलब स्टूल के फॉर्मेशन में, फॉर्मेशन में डाइजेस्टिव जो ट्रैक्ट होता है उसको क्लियर करने में ये हेल्प करता है कौन, roughage. And prevent the constipation, मतलब कॉन्स्टिपेशन को प्रिवेंट करता है और बाउल में, हाँ, बाउल जो मूवमेंट होता है उसको भी इम्प्रूव करता है, बाउल मूवमेंट को भी। नेक्स्ट है diet that supply adequate roughage is throughout the is thought to be reduce the, ठीक है, incident of the heart disease, मतलब जिनकी डाइट में रफेज वाले प्रोडक्ट्स इंक्लूड हैं तो उनको हार्ट डिजीज़ या फिर बाउल कैंसर ऐसी जो बीमारियाँ हैं या फिर डिजीज़ है वो होने के चांसेस कम होते हैं। आगे हम देखते हैं <clears throat> हाई थिंकिंग ऑर्डर के क्वेश्चन हैं। It is observe that constipation is common among peoples, मतलब लोगों में कॉन्स्टिपेशन होना कॉमन है in the western countries who eat more meat and processed food than us. What can be the reason for this, मतलब वो मीट ज़्यादा ईट करते हैं तो इसके पीछे क्या रीज़न है। तो देखो पहली बात तो प्रोसेस्ड फूड और मीट कंटेंट वेरी लिटिल रफेज, मतलब जो मीट होते हैं, हमने ऊपर भी एक क्वेश्चन में पढ़ा था कि मीट में रफेज की क्वांटिटी बहुत ही कम होती है, ठीक है। The lack of roughage lead to be constipation, और रफेज नहीं होगा फूड में तो कॉन्स्टिपेशन होना आम बात है, ठीक है, क्योंकि डाइजेस्टिव ट्रक ट्रक है वो क्लियर नहीं होगा, मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम क्लियर नहीं होगा, तो फाइबर्स का होना यानी कि रफेज का होना बिल्कुल ज़रूरी है, ठीक है। People who consume food deficient in roughage, मतलब जो रफेज को कम यूज करते हैं, ठीक है, तो उनमें ये प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है to a overworked computer software engineer works on the computer on whole day, मतलब वो सारे दिन कंप्यूटर पर वर्क करता है। He get very tired after work, तो वह वर्क के बाद बहुत थक जाता है। Somebody advise him to be eat more carbohydrate, तो लोग उसे सलाह देते हैं कि भाई कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा ईट करो या फिर फैट जो है ज़्यादा ईट करो। Do you know this is help him, तो बिल्कुल सही है, क्योंकि एनर्जी गिविंग फूड जो है कार्बोहाइड्रेट और फैट ही है, ठीक है। अगर वो थकते हैं इट मीन्स उन्हें कार्बोहाइड्रेट की और ज़्यादा नीड है, ठीक है।
बट यहाँ पर बात हो रही है कंप्यूटर पे वर्क करने वाले को, ठीक है। तो कंप्यूटर जो वर्क होगा वो एक ही जगह बैठने से होगा, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा एनर्जी जो है एक तरह से खर्च नहीं होती है, ठीक है। मतलब कंप्यूटर के काम को करने में ज़्यादा एनर्जी खर्च नहीं होती है, तो इन्हें एनर्जी गिविंग फूड देना यहाँ पर ज़रूरी नहीं होगा, ठीक है। अगर हम इन्हें एनर्जी गिविंग फूड देते हैं तो यहाँ पर जो है इनका वेट जो है, ठीक है, वो इंक्रीज होगा, ठीक है, और बिकम ऑबीज, और वो ऑबीज होंगे। So a diet rich in carbohydrate and fats will not helpful, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट और फैट्स वाली डाइट इनके लिए हेल्पफुल नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट और क्या बोलते हैं फैट्स वाली जो डाइट है वो एक तरह से हैवी वर्कर को चाहिए, मतलब जो भारी काम करता हो। क्वेश्चन नंबर थ्री है, will you remain healthy if you only drink milk, why. तो सही बात है ये, अगर हम दूध ही पिएँ तो हम हेल्दी रह सकते हैं, क्योंकि आ, जो मिल्क है उसमें सारे ही मिल्क अपने आप में एक बैलेंस डाइट है, ठीक है। इसमें सारे जो न्यूट्रिटिव वैल्यू होती है, ठीक है। Milk contain most of the nutrients required, therefore milk is example of a balance diet. So we can remain healthy by consuming mostly milk, मतलब हम मिल्क को ही कंज्यूम करके हेल्दी रह सकते हैं, ठीक है। However, milk is low in calorie value, so it may be difficult to be meet all the energy requirements, ठीक है, फॉर ए मिल्क डाइट। मतलब मिल्क से सारी जो है एनर्जी रिक्वायरमेंट्स हमारी कम, मतलब कंप्लीट नहीं हो सकती है, बिकॉज ऑफ जो मिल्क है, ठीक है, इसकी कैलोरी वैल्यू कम होती है, इसके लिए हमें ज़्यादा मिल्क को यूज करना पड़ेगा, मतलब बार बार दूध पीना पड़ेगा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर फोर है, exploring going to be not north to south poles must carry green vegetables and fruit juices with them. मतलब जो एक्सप्लोरर होते हैं जो कि नॉर्थ से साउथ की तरफ अगर जा रहे हैं तो उन्हें वेजिटेबल्स और फ्रूट जूस अपने साथ कैरी करने चाहिए, ठीक है। ऐसा क्यों होता है, ठीक है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखो, हाँ, जो एक्सप्लोरर होते हैं, ट्रैवलिंग करने वाले होते हैं, अगर वो नॉर्थ से और साउथ की तरफ जाते हैं, ठीक है, तो उन्हें लंबे समय के लिए मतलब टाइम लगेगा और फ्रेश फ्रूट और ग्रीन वेजिटेबल्स, ठीक है, वो एसेस नहीं कर पाएंगे। नॉट गेटिंग फ्रेश फ्रूट्स और vegetable for the long period can cause deficiency disease, और लंबे टाइम तक अगर उन्हें ये चीज़ नहीं मिलेंगी तो उन्हें डिफिशियंसी डिजीज़ होंगी। सो टू प्रिवेंट दिस, मतलब इससे बचने के लिए उन्हें, मतलब एक्सप्लोरर को, ठीक है, लॉन्ग जर्नी पर जाना है तो फिर लार्ज स्टॉक में ये चीज़ें कैरी करके ले जाना पड़ेगा।
तो ये आपका जो चैप्टर है इसके सारी क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने क्लासमेट्स के साथ में इस वीडियो को शेयर कीजिए। और हाँ, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर प्रेस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।